नगरपालिका अधिनियम दो हज़ार सॉरी दो, तीन सौ चार से तीन सौ आठ की धारा इससे पहले तीन सौ तीन तक की जा चुकी है। नगरपालिका अधिनियम 2009 यूआरओ के बैच में अधिनियम कंप्लीट होने वाले हैं। ये पांच धाराएं हैं, चार, पाँच, छः, सात और आठ। इसमें ये जो आ, इसके अंतर्गत वाद और अभियोजन से संबंधित टॉपिक चल रहा है। ये जो तेरहवा चैप्टर है ये, और जिसमें वाद और अभियोजन का टॉपिक है। कमी है इसमें दो हज़ार दो सौ तीन सौ आठ तक की है। फिर अगला चौदहवा टॉपिक है जिसमें अठारह धाराएं और बचेगी, छब्बीस सत्ताईस तक है ये। तीन सौ चार, तीन सौ चार क्या कह रही है देखो, तीन सौ चार में लिखा है कि कोई कोई भी व्यक्ति यानी नगरपालिका या उसके अधिकारियों के विरुद्ध वाद से संबंधित है ये, कि नगरपालिका या नगरपालिका के अधिकारी, नगरपालिका के अधिकारियों के विरुद्ध वाद, यानी वाद कब चलाया जा सकता है उसके संबंध में है तीन सौ चार। तीन सौ चार में नगरपालिका के अधिकारियों और कर्मचारियों के विरुद्ध वाद, अधिकारियों के विरुद्ध वाद। तो क्या कह रहे हैं कि नगरपालिका का जो अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं, सदस्य हैं, कोई अधिकारी हैं, कर्मचारी के विरुद्ध वाद या उसे किसी किसी निर्देश के अधीन पद से संबंधित किए गए कार्य के लिए वाद तभी लाया जाएगा जाएगा जब, आगे डिटेल देखेंगे कि कब लाया जाएगा। तो ये कह रहा है कि नगरपालिका का कोई भी कर्मचारी है, अधिकारी है, सदस्य है, उपाध्यक्ष है या अध्यक्ष हैं, उनके द्वारा किए गए कार्यों के लिए वाद, उन्होंने जो काम किए हैं, जैसे कर्मचारी ने कोई कार्य किया तो उसके उसने कार्य किया और कार्य में कोई गड़बड़ी हो गई है तो उसके विरुद्ध वाद लाया जाएगा। तो कैसे लाया जाएगा? तो वाद लाया जाएगा तो उस कार्य के लिए लाया जा रहा है, जो कार्य उसने किया है उसमें कोई गड़बड़ी हो गई है तो उसकी वजह से उसके विरुद्ध वाद लाया जा रहा है। तो अब ये जो वाद लाया जाएगा वो उस कार्य के विरुद्ध लाया जाएगा, ठीक है ना। और वो कार्य किस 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 वजह से किया उसने, किसी निर्देश के अधीन किया है, यानी उसको वह कार्य करने के लिए कहा गया है। मान लो मैं नगर पालिका का कोई अधिकारी हूँ और मुझे मैं किसी निर्देश, उच्च अधिकारी के निर्देशानुसार मैं काम कर रहा हूँ, तो मैं वो काम अपने विवेक से थोड़ी कर रहा हूँ, है? मैं किसी अपने उच्च अधिकारी के आदेशों निर्देशों के अनुसार कर रहा हूँ और निर्देश के अधीन पद से संबंधित किए गए कार्य के लिए वाद कब लाया जाएगा? तो देखो कब लाया जाएगा, जब उन्हें लिखित नोटिस जिसमें वाद का कारण और चाहा गया अनुतोष यानी जो कंपनसेशन क्या चाहा गया है का स्वरूप, दावा की गई राशि, अनुतोष क्या है, वादी का नाम, निवास स्थान आदि का उल्लेख होगा, यानी लिखित नोटिस होगा। वाद का कारण हो गया, चाहा गया अनुतोष वो क्या चाहता है, ठीक है, का स्वरूप, किस रूप में वो अनुतोष यानी किस रूप में वो कंपनसेशन चाहता है, दावा की गई राशि कितने रुपए की राशि का दावा किया गया है, वादी का नाम यानी वादी का नाम दिया जाएगा, निवास स्थान का नाम का उल्लेख होगा, यानी पूरी डिटेल तो होगी, यानी जिसके विरुद्ध वाद लाया जा रहा है उसके बारे में डिटेल तो होगी ना, ठीक। यदि नगरपालिका के विरुद्ध वाद है तो उसके कार्यालय में दिया जाएगा, यानी पूरी नगरपालिका के विरुद्ध वाद है। पूरी का मतलब है नगरपालिका के विरुद्ध वाद है कि ये इसका जो व्यक्ति है, जो कानूनी व्यक्ति है, वो लीगल पर्सन है, वो कौन है, नगर पालिका के विरुद्ध वाद लाया जा रहा है, तो नगर पालिका के कार्यालय में वो लेटर नोटिस दिया जाएगा। अध्यक्ष हैं या उपाध्यक्ष हैं, सदस्य हैं, अधिकारी हैं या कोई कर्मचारी हैं या किसी अन्य व्यक्ति के विरुद्ध होने पर लिखित नोटिस उसके कार्यालय में या उसके निवास स्थान पर दिया जाएगा। मान लो नगरपालिका है, नगरपालिका है तो नगरपालिका को दिया जाएगा, नगरपालिका में कार्यालय में दिया जाएगा। अगर अध्यक्ष के विरुद्ध है तो उसके अध्यक्ष के घर पे दिया जाएगा या उसके कार्यालय में। उपाध्यक्ष हैं तो उसके घर या कार्यालय में, सदस्य है तो इनके घर पे या कार्यालय में दिया जाएगा। ऐसा नोटिस दो माह के भीतर दे दिया गया है आदि का उल्लेख होगा। इसमें यह भी उल्लेख होगा कि ऐसा नोटिस उस कार्य को करने के दो माह के भीतर दे दिया गया है। ठीक है, कौन सी धारा में है? 304 में, धारा 304 में। उपधारा एक में वर्णित कोई कार्रवाई छह माह के भीतर प्रारंभ की जाएगी, यानी किसी नगर पालिका के किसी कर्मचारी अधिकारी द्वारा किए गए किसी आदेश के अधीन किए गए किसी कार्य के विरुद्ध कोई वाद लाया जाता है तो वो कार्य संपन्न होने के बाद छह माह के भीतर वो कार्य, वो वाद लाया जाएगा। छह माह के बाद वाद नहीं लाया जाएगा। धारा 304 में। उपधारा एक की कोई बात किसी ऐसे वाद पर लागू नहीं होगी जिसमें अनुतोष केवल व्यादेश से संबंधित हो, जिसका उद्देश्य नोटिस देने या वाद या कार्रवाई को प्रारंभ करने की मुलतवी करने में विफल हो जाए, यानी उस कार्रवाई को प्रारंभ करने करने को मुलतवी करने में विफल हो जाए तो उसके संबंध में आ, उसका अनुतोष केवल आ, उस पर लागू नहीं होगा, केवल सूचना देने के लिए है तो उसके ऊपर वो वाद लागू नहीं होगा, केवल मुलतवी के लिए है। ऐसा कोई काम किया गया है जिसमें आ, केवल वो कार्रवाई प्रारंभ करने, उस कार्रवाई का, उस वाद में केवल कार्रवाई प्रारंभ करने को मुलतवी करने के लिए संबंधित है, कार्रवाई करने की सूचना से संबंधित है, तो तो उस पर एक धारा की कोई बात किसी ऐसे वाद पर लागू नहीं होगी। यानी धारा एक में क्या था कि वो कोई निर्देशों के अधीन काम कर रहा है तो वो वाद लाया जा रहा है और लिखित में देना पड़ेगा, लेकिन केवल सूचना के लिए था कोई, केवल कार्रवाई शुरू करने के, प्रारंभ करने के, मुलतवी करने संबंधित था, तो वह वाद उस उस पर वो लागू नहीं होगा। एक तीन सौ पाँच में क्या है, कुछ मामलों में सिविल न्यायालय द्वारा अस्थायी निषेधाज्ञा मंजूर नहीं किया जाना, यानी कुछ मामलों में जो सिविल कोर्ट है उसके द्वारा अस्थायी निषेध निषेधाज्ञा मंजूर नहीं की जाएगी, यानी निषेधाज्ञा मतलब निषेध मंजूर नहीं किया जाएगा। कुछ मामलों में नगर पालिका न्यायालय के द्वारा, न्यायालय के द्वारा नगर पालिका के कुछ मामलों में निषेध का मंजूर नहीं किया जाएगा, निषेध की आज्ञा नहीं दी जाएगी। जैसे सिविल न्यायालय किसी वाद के संबंध में किसी नगर पालिका के या उसकी कोई समिति या कोई उप समिति है, समिति है कोई उप समिति है कि अध्यक्ष, सदस्य, उपाध्यक्ष, अधिकारी, कर्मचारी की शक्ति का प्रयोग किसी कार्य का निर्वहन करने से किसी व्यक्ति को इस आधार पर अवरुद्ध करता है कि ऐसा व्यक्ति उपयुक्त पदों पर निर्वाचित है, नियुक्त नहीं किया गया है। मतलब समझ गए क्या कह रहे हैं, किसी नगर पालिका के या उसका कोई समिति है, कोई उप समिति है का कोई अध्यक्ष है, कोई सदस्य है, कोई उपाध्यक्ष है, कोई अधिकारी है या कोई कर्मचारी की शक्ति का प्रयोग, कर्मचारी की शक्ति का प्रयोग किसी कार्य को निर्वहन करने से, शक्ति का प्रयोग किसी कार्रवाई से निर्वहन करने से किसी व्यक्ति को इस आधार पर अवरुद्ध करता है कि ऐसा व्यक्ति उपयुक्त पदों पर निर्वाचित या नियुक्त नहीं किया गया है। यानी किसी व्यक्ति को इस आधार पर, इस आधार पर नहीं किया जाएगा, अवरुद्ध नहीं किया जाएगा कि वो उस व्यक्ति, वो व्यक्ति उस पद पर नहीं है, तो वहां पर इसकी निषेधाज्ञा लागू मंजूर नहीं की जाएगी। धारा कौन सी? 305 के अंतर्गत।
कोई व्यक्ति या व्यक्तियों को किसी नगर पालिका या उसकी उसकी संपत्ति समिति, उप समिति को कोई निर्वाचन करवाने या निर्वाचन करवाना से मना करने से संबंधित अंतरिम आदेश नहीं देगा। यानी यहाँ पर क्या कह रहा है कि ऐसा कोई कोई व्यक्ति या व्यक्तियों को किसी नगर पालिका या उसकी कोई समिति या उप समिति का कोई निर्वाचन करवाने के लिए या निर्वाचन नहीं करवाने के लिए भी निर्देश नहीं दिया जाएगा। यानी न्यायालय नगर पालिका को किसी संपत्ति के, किसी समिति के या उप समिति का निर्वाचन से संबंधित या निर्वाचन करवाने या नहीं करवाने के संबंध में भी निर्देश नहीं देगा। और न ही इसमें इसमें भी यही चीज़ें हैं कि कोई समिति है या उप समिति है, उसका कोई अध्यक्ष या कर्मचारी है, कोई उपाध्यक्ष है या सदस्य है, तो या वो अपनी शक्ति का प्रयोग कर रहा है, इन इनमें से ये अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सदस्य, अध्यक्ष, अधिकारी या उपाध्यक्ष या कर्मचारी में से कोई कोई व्यक्ति अपनी शक्ति का प्रयोग कर रहा है, ठीक है, अपनी शक्ति का प्रयोग करते हुए कोई कार्य निर्वाह कर रहा है, और और कोई व्यक्ति ये आक्षेप लगाता है कि वो व्यक्ति ऐसा व्यक्ति कि वो निर्वाचित या नियुक्त नहीं किया गया है तो भी वो काम कर रहा है, क्यों कि वो काम कर रहा है तो वो उसके लिए भी उसको काम करने से रोका नहीं जाएगा, निषेधाज्ञा मंजूर नहीं की जाएगी, धारा 305 के अंतर्गत। 306 में क्या है, नगरपालिका के, नगरपालिका या और किसी व्यक्ति के बीच, किसी संस्था के बीच कोई विवाद उत्पन्न हो जाए, कोई वाद उत्पन्न हो जाए, कोई अभियोजन चल जाए, तो नगरपालिका को ये शक्ति है कि वो उस व्यक्ति से समझौता कर सकती है, लेकिन जैसे ही समझौता करेगी तो वो मामला है वहीं पर समाप्त हो जाएगा। धारा 306 में है, धारा 306 के अंतर्गत है, 6 के अंतर्गत क्या कह रहा है, नगरपालिका के द्वारा या उसके विरुद्ध किसी वाद के संबंध में समझौता करने की शक्ति। देखो इसके अंतर्गत किसी संविदा से उत्पन्न होने वाले दावों, यानी कोई कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट के संबंध में कोई दावा उत्पन्न हो गया, कोई मांग के संबंध में ऐसी कोई राशि मांगी जा रही है, कोई प्रतिकर मांगा जा रहा है नगरपालिका से, या नगरपालिका से मांग रहा है या नगरपालिका मांग रही है, जो नगरपालिका समझे कि जो जिसे नगरपालिका उचित समझे तो उसमें समझौता वो समझौता कर सकती है। नगरपालिका समझे के संबंध में, यानी उस वाद के संबंध में, के संबंध में मतलब उस वाद में या सॉरी वाद नहीं, दावे के संबंध में दावा है कि दावा किस बात का है कि कोई मांग है, कोई मांग है या कोई राशि मांगी जा रही है, कोई राशि मांगी जा रही है, तो वो राशि को मांगने में के संबंध में भी वो उससे समझौता कर सकता है।
नगरपालिका इस अधिनियम के अधीन स्वयं के द्वारा, नगरपालिका इस अधिनियम के द्वारा खुद के द्वारा या किसी अधिकारी के द्वारा शक्ति के प्रयोग के दौरान किसी व्यक्ति को हुई हानि का भुगतान नगरपालिका निधि में से किया जाएगा। यानी जो कोई, वो तो अपने ध्यान दिया होगा आपने, तो पहले भी अपने पढ़ा है कि नगरपालिका जब कोई कार्य करती है और कार्य के दौरान किसी व्यक्ति को हानि हुई है तो उसका भुगतान नगरपालिका खुद अपने जो नगरपालिका की निधि है उसमें से करेगी। नगरपालिका की ओर से अभियोजित या प्रतिवादित किसी सिविल कार्रवाई का खर्च का संदेह भी इसी निधि में से किया जाएगा। यानी नगरपालिका और किसी व्यक्ति के बीच में कोई वाद उत्पन्न हो गया और सिविल कार्रवाई शुरू हो रही है, शुरू कर दी गई है और उसमें जो कुछ खर्चा होगा वो सब कुछ नगरपालिका निधि में से दिया जाएगा। खुद के पक्ष का खर्चा तो खुद ही देगी और सामने वाला व्यक्ति का खर्चा वो सामने वाला व्यक्ति देगा। धारा 306 में था। साथ में क्या है, नगर पालिका अभिलेखों को साबित करने की रीति, यानी नगर पालिका के अंतर्गत नगर पालिका में कोई भी आवेदन, कोई रेखांक, कोई रसीद या कोई प्रतिलिपि होगा और उसके ऊपर किसी अधिकारी के साइन हैं तो वो क्या होगा, एक दस्तावेज के रूप में काउंट होगा, एक साक्ष्य के रूप में काउंट होगा। प्रथम दृष्टया वो दस्तावेज माना जाएगा या साक्ष्य माना जाएगा। ये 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 कह रहा अभिलेखों को साबित करने की रीति कि नगर पालिका के कब्जे में कोई रसीद है, कोई आवेदन पत्र है, कोई रेखांक यानी प्लान है, कोई नोटिस है, आदेश की कोई प्रतिलिपि है या किसी रजिस्टर या कोई दस्तावेज है को वेद अभिरक्षक द्वारा यानी उसका जो अधिकारी के द्वारा प्रमाणित कर दिया जाए तो वह दस्तावेज प्रथम दृष्टि से साक्ष्य के रूप में ग्रहण किया जाएगा। यानी जैसे कोई कोई प्लान है और प्लान बना प्लान बना और उसके संबंधित जो अधिकारी हैं उसने उसके ऊपर मोहर लगा दी और साइन कर दिए, तो वो एक प्रकार से वो एक दस्तावेज बन गया, वो साक्ष्य बन गया कि ये प्लान बन चुका है, उसको साक्ष्य के रूप में पेश किया जा सकता है। जैसे मान लो किसी प्लान के संबंध में कोई वाद उत्पन्न हो गया और ये लगा कि वो प्लान है वो गलत था, लेकिन वो नगर पालिका ने बनाया है और अब नगर पालिका कह रही है कि वो प्लान उसने नहीं बनाया और सामने वाले व्यक्ति ने वो सबूत इकट्ठा कर लिया, कैसे भी सूचना के अधिकार पर कैसे ही वो इकट्ठा कर लिया, पहले से इकट्ठा कर लिया और फिर बता दिया कि ये देखो ये प्लान आपने बनाया था, क्यों? क्योंकि उसके ऊपर नगर पालिका की मोहर और संबंधित अधिकारी के साइन है। 308 में क्या है, दस्तावेज प्रस्तुत करने के लिए नगर पालिका के कर्मचारियों को समन करने पर निर्बंधन। यानी कोई अगर वाद उत्पन्न हो जाए तो वाद उत्पन्न होने के बाद नगर पालिका के किसी भी कर्मचारी को उस वाद के संबंध में दस्तावेज प्रस्तुत करने के लिए समन नहीं दिया जा सकता, समन या नोटिस नहीं दिया जा सकता, उनको आदेश नहीं दिया जा सकता। लेकिन इसमें भी कंडीशन है, ऐसा नहीं है कि वो होगा ही नहीं। देखो ऐसे मामले जिसमें नगरपालिका पक्षकार नहीं है, तो सीधी सी बात है, पहले से ही खारिज हो गया कि वो पक्षकार नहीं है तो वो अपना अपना दस्तावेज क्यों देगा। हाँ, अगर पक्षकार है तो वो देगा। आगे देखते हैं, तो नगरपालिका के किसी भी अधिकारी कर्मचारी को विधिक कार्रवाई के संबंध में, विधिक कार्रवाई के संबंध में यानी जो केस वाद अभियोजन हो रखा है उसकी विधिक कार्रवाई के संबंध में कोई भी रजिस्टर या कोई दस्तावेज जिसकी विषय वस्तु प्रमाणित प्रतिलिपि के रूप में साबित की जा सकती है। जो पिछले पेज वाला देखा था आपने, ये देखो, ये जो जो प्रतिलिपि है वो एक साक्ष्य के रूप में है, तो यहाँ पर वो सा, सा, साबित की जा सकती है। तो क्या करना है, तो ऐसे दस्तावेजों को प्रस्तुत करने की अपेक्षा नहीं की जाएगी। लेकिन न्यायालय ने अगर ऐसा कह दिया है कि आप दस्तावेज लेके आओ तो फिर जाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि न्यायालय का आदेश न मानना न्यायिक अवमानना है, न्यायालय की अवमानना मानी जाती है, कंटेम्प्ट, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट माना जाता है, तो वहां जाएगा। यद्यपि वहां पर इस ऐसे केस में जिसमें नगरपालिका खुद पक्षकार नहीं है, लेकिन उसको उसका दस्तावेज वहां पर कोई साक्ष्य के रूप में काम आ सकता है, तो संबंधित नगरपालिका को न्यायालय आदेश देगी कि आप ये ये दस्तावेज लेकर के संबंधित कोर्ट में या जिस कोर्ट में सुनवाई हो रही है, बात चल रहा है, वहां पर आपको जाना पड़ेगा। धारा कौन सी? 308 में था। किसमें था? 308 में था, समन करने का निर्बंधन। 307 में क्या था? कोई भी दस्तावेज है तो वो दस्तावेज है वो साबित प्रथम दृष्टया साक्ष्य के रूप में होगा। तो ये धारा कहाँ से कहाँ तक थी? 304 से लेकर 308 तक।